Name is Kanak Singh and आज हम जो सीखने वाले हैं वो है बुक की रीडिंग। तो जब आपने देखा होगा जब हम बुक रीडिंग करते हैं तो काफ़ी सारे ऐसे रूल्स होते हैं जो समझ में नहीं आते कि इसका मतलब क्या है, इसको किस तरीके से पढ़ा जाता है। तो अगर आप भी इस तरीके से परेशान रहते हैं तो ये वीडियो आप लोगों के लिए। चलिए शुरू कर आज हम सीखने वाले हैं छोटी छोटी ऐसी वर्ड मीनिंग जिसको हम क्या पढ़ते हैं और उसके क्या रूल्स होते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए शुरू करते हैं। देखिए ए को ए पढ़ा जाता है अगर वो अकेला होता है, ठीक है, उसको आप आ नहीं पढ़ेंगे। वैसे आ भी पढ़ा जाता है बट ज़्यादातर ए पढ़ते हैं, ठीक है। इसी तरीके से ए एन अगर साथ में होता है तो उसको एन पढ़ा जाता है, ए एम को एम पढ़ा जाता है, क्योंकि अगर ए कहीं भी शुरू में होता है तो ए को ए पढ़ा जाता है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि ए को ए पढ़ा जाता है। जैसे कि एन में देख रहे हैं एम होता है, और एक और रूल्स होता है अगर ये किसी के साथ होंगे जैसे कि ए एन ए एम, जैसे वर्ड मीनिंग है और उसके लास्ट में होते हैं, ये अकेले नहीं होते, तो ये अन या फिर अम पढ़ा जाता है। ठीक है बच्चों, अब देखिए अलाउ, ए को आ पढ़ रहे, डबल एल को ला पढ़ रहे और ओ डब्ल्यू को आ ऊ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? आ ऊ, क्योंकि एल के बाद ए तो नहीं है तो आ का डंडा क्यों लगाया है? आ का डंडा इसलिए लगाया है क्योंकि ओ डब्ल्यू को आ ऊ पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर उसका लिखा गया है। ठीक है बच्चों, देखिए आंटी में देखिए ए को आ पढ़ा जा रहा है और यू एन को अन पढ़ा जा रहा है, क्योंकि कहीं भी अगर यू एन साथ में होता है तो उसको अन पढ़ते हैं, इसलिए अन, क्योंकि आधा ना लिखा हुआ है देखिए, और टी को टा पढ़े और ई आई को ई की मात्रा पढ़ते हैं, तो हमारा हो गया ना आंटी। ठीक है, आंटी हो गया। अब देखिए एट, एट में देखिए ए को ए पढ़ते हैं अगर शुरू में होता है, जैसे कि मैंने आपको बताया है, और टी को टा पढ़ते हैं, तो हमारा एट हो गया। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे देख लेते हैं। अब देखिए एज, एज में भी आप देख रहे हैं ए को ए पढ़ रहे हैं, एस को ज पढ़ रहे हैं, तो अगर ए एस साथ में होते हैं तो हम उसे एज पढ़ा जाता है। ठीक है, आप देखिए एनी में देखिए ए को ए पढ़ रहे हैं क्योंकि वह शुरू में है और एन को ना पढ़ें। अगर लास्ट में वाई होता है तो वाई को ई की मात्रा पढ़ा जाता है, इसीलिए ये एनी लिखा जा रहा है। ठीक है बच्चों, एंड, एंड में देखिए ए को ए पढ़ा जा रहा है क्योंकि वो शुरू में है और एन डी को डी को एंड पढ़ा जा रहा है, यानी कि एन को ना और डी को ड, सिंपल है ये तो। अब देखिए अनदर, अनदर में देखिए अनदर नहीं पढ़ना है, ए एन अगर साथ में होता है, अगर जैसे कि आपको मैंने बोला है कि ए एन जैसे कि बहुत बड़ी वर्ड मीनिंग होती है और ये साथ में होते हैं तो हम इसे अन पढ़ते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर इसे अन पढ़ रहे हैं। देखिए ओ को यहाँ पर क्या पढ़ा जा रहा है, क्योंकि देखिए अन तो हमने पढ़ दिया, अब सिर्फ दर पढ़ा जा रहा है, तो आप लोग कंफ्यूज ना हो जाए इसलिए मैं आपको बता देती हूँ। देखिए O T H E R अगर साथ में कहीं भी होगा तो आप उसको सिर्फ दर पढ़ेंगे, जैसे कि ई आर को आर पढ़ते हैं और ओ टी एच को द पढ़ रहे हैं, क्योंकि ओ को हमारा यहाँ पर साइलेंट रखा गया है। कहीं कहीं आपने नोटिस किया होगा कि ओ टी जो अभी साथ में होता है ना तो ओ को कहीं ना कहीं आ भी पढ़ा जाता है, ठीक है बच्चों, वैसे ओ अगर बीच में होता है तो ओ को आ पढ़ा जाता है, ये भी रूल्स है। तो पर अगर O T H E R साथ में होगा तो आपको दर ही पढ़ना है। ठीक है, चलिए अब आगे देख लेते हैं कि अग्री, अग्री में देखिए ए को एग्री नहीं पढ़ा जा रहा है, यानी कि ए को आ पढ़ा जा रहा है। तो अगर ए जी साथ में होता है तो ए को आ पढ़ा जाता है, ठीक है, और जी को गा पढ़ा जा रहा है। आर को क्या पढ़ रहे हैं, र पढ़ रहे हैं, क्योंकि गा के नीचे आप मात्रा देख रहे हैं। और एक चीज़ और बता दूं, अगर जी के बाद कोई भी मात्रा नहीं है, जैसे कि ई ओ आई कुछ भी नहीं है, तो जी को आपको सिंपल गा ही पढ़ना है। ठीक है बच्चों, आपको जा नहीं पढ़ना। उसके बाद डबल ई को ई की मात्रा पढ़ते हैं, ठीक है, तो हमारा हो गया अग्री। आप देखिए अपीयर, अपीयर में देखिए ए पी अगर साथ में होता है, वैसे ए को ज़्यादातर मैंने बोला है कि ए को ए पढ़ा जाता है, पर कहीं ना कहीं ए को आ भी पढ़ा जाता है। जैसे कि ए पी को अप पढ़ रहे हैं और डबल पी कहीं भी साथ में होगा तो आपको सिर्फ प पढ़ना है, ठीक है। ए ए को ए की मात्रा पढ़ा जाता है और ए आर कहीं भी साथ में होता है, जैसे लास्ट में आप देख रहे हैं ए आर है तो इनको आर पढ़ा जाता है। तो ये हो गया हमारा अपीयर। ठीक है बच्चों, बिंग, इसमें क्या है, बी को पा पढ़े, ई आई को क्या पढ़े, देखिए यहाँ पर ई आई से मतलब नहीं है, यहाँ पर सिर्फ बी को बा पढ़े, ई को ई की मात्रा यानी कि बी हो गया। और I N G कहीं भी साथ में होते हैं तो उसे इंग पढ़ा जाता है। क्या पढ़ा जाता है, इंग। ठीक है, तो आपको I N G को इंग पढ़ना है, आगे जो भी होगा उसके हिसाब से पढ़ना है। तो ये हो गया हमारा बिंग। चलिए अब आगे देख लेते हैं। देखिए वी वाई को वाई पढ़ा जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको या नहीं पढ़ना है, आपको ई पढ़ना है। मैंने बोला था ना अगर लास्ट में वाई होता है तो उसको ई पढ़ा जाता है, ठीक है। वी को बा पढ़े, इसी तरीके से वी यू वाई को भी वाई पढ़ा जाएगा, यानी कि वी यू वाई अगर कहीं भी साथ में होगा उसको भी वाई पढ़ा जाएगा, क्योंकि यू अगर बीच में होता है ना तो यू को आ पढ़ा जाता है, इसलिए हम यहाँ पर यू को कुछ पढ़ ही नहीं रहे क्योंकि छोटा है तो यहाँ पर आ का डंडा लगा दिया गया है, बट आपको कहीं ना कहीं उस पर ध्यान नहीं देना, सिर्फ आपको जैसे उसे वाई पढ़े इसी इसी तरीके से इसको भी वाई पढ़ना है। आप देखिए बॉय, बॉय में देखिए बी ओ, यहाँ पर देखिए बी को बा पढ़े और ओ वाई को ओए पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, ओए, तो हमारा बॉय हो गया। अब देखिए वाई में आप देखिए तीन तरीके के वाई हैं, एक है बी वाई ई, वी वाई होता है, वी यू वाई भी वाई होता है और वी वाई ई इसको भी वाई पढ़ा जाता है, क्योंकि देखिए यहाँ पर देखिए वी को बा पढ़े और वाई को हम या पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो पर हम या नहीं पढ़ते, हम ई पढ़ते हैं, क्योंकि बहुत से लोग बाय बोलते हैं, बाय नहीं बाई होता है, ठीक है। और क्योंकि लास्ट वाला जो ई है वो नहीं पढ़ा जा रहा तो उसको हटा दीजिए।
आप यहाँ पर देखिए बॉय का मैंने आपको समझा दिया है। अब हम बैड का देख लेते हैं। बी को बा पढ़े हैं और ई अगर दो वर्डों के बीच में होता है तो हम उसको एक ही मात्रा पढ़ते हैं ई को। तो बा पे एक ही मात्रा, बा पे एक ही मात्रा, बे हो गया और डी को डा पढ़े यानी कि बैड हो गया। ठीक है, कुछ भी चीज़ ऐसी हो समझ में ना आई हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर करना ताकि सबको सीखने को मिले। यहाँ पर देखिए बी ई डी यानी कि बैड तो हम पढ़ चुके हैं। अब देखिए ब्रेड, इसको भी क्या पढ़ेंगे, बी को बा पढ़े हैं, आर को र पढ़े हैं और ई ए को ए पढ़ते हैं, डी को डा यानी कि ब्रेड। ठीक है, केयर, केयर में देखिए सी को का पढ़े और ए के बाद एक वर्ड छोड़ के अगर ई होता है तो ए को ए पढ़ा जाता है और लास्ट वाले ए को नहीं पढ़ा जाता। तो यहाँ पर देखिए सी को का पढ़े, ए को ए की मात्रा और ए आर अगर साथ में होते हैं तो उनसे आर पढ़ा जाता है। ठीक है, तो केयर हो गया क्योंकि लास्ट वाले ए को हम नहीं पढ़ रहे हैं। अब देखिए चेयर, चेयर में देखिए सी एच को चा पढ़ रहे हैं, ए आई को ए पढ़ रहे हैं और आर को र पढ़ रहे हैं यानी कि चेयर। ठीक है, आपको समझ में आया। और एक चीज़ और बता रही हूँ, ये अगर आप बुक्स पढ़ना सीखना चाहते हैं तो ये स्टार्टिंग है आपके सीखने के लिए, जब भी आप सीख पाएंगे। चलिए अब आगे देख लेते हैं। कॉन्ग्रेचुलेशन, इसमें देखिए सी को का पढ़ें, ओ को ओ पढ़े, एन को यहाँ पर अंकी बिंदी जो दिख रही है न पढ़े, जी को गा पढ़े। जैसे कि मैंने बताया अगर जी के बाद कोई मात्रा नहीं होगी तो जी को आपको गा ही पढ़ना है। ठीक है, उसके बाद आर को र पढ़े, ए को ए पढ़े। अब देखिए टी यू, टी यू अगर साथ में होता है तो टी को चा पढ़ा जाता है। ठीक है, क्या पढ़ रहे हैं हम यहाँ पर, च पढ़े हैं। और यहाँ पर देखिए यू, देखिए यहाँ पर या कहाँ से आया, आप लोगों को एक कन्फ्यूज़न हो रही होगी क्योंकि टी यू अगर साथ में होता है तो उसे च यू पढ़ते हैं। ठीक है, मैं आपको इसके बारे में अच्छे से समझा दूंगी, अभी आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि अगर एक ही टॉपिक पे समझाऊंगी तो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए कॉन्ग्रेचुलेशन, उसके बाद देखिए डोंट यानी कि डी ओ एन, और इस तरीके से अगर डोंट लिखा होगा तो आपको उसे डोंट ही पढ़ना है यानी कि टी को टा पढ़ना है और डी ओ एन को डो न पढ़ना है। ठीक है, देखिए आई तो ई वाई ई को आई पढ़ा जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर ई को आ क्यों पढ़ रहे हैं इसके लिए मैं आपको रूल सिखा चुकी हूँ, पर अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको अच्छे से बताऊँ तो ठीक है, मैं एक बार आपको समझा देती हूँ। अब देखिए वैसे तो इसका रूल्स ये भी है कि अगर स्टार्टिंग में होता है तो ज़्यादातर ई पढ़ा जाता है या फिर ए पढ़ा जाता है, पर कहीं कहीं आ भी पढ़ा जाता है। पर मैंने इसके ऊपर वीडियो बना रखी है कि ई को आ कब पढ़ा जाता है। अगर आप देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पे वीडियो देख सकते हैं, नहीं तो मैं आपको और अच्छे से समझाने के लिए अलग वीडियो बना दूंगी। ठीक है बच्चों, ये ईयर, ईयर में देखिए ई को ई पढ़ रहे हैं और ए आर को आर पढ़ते हैं तो ईयर हो गया सिंपल। इसी तरीके से एग में देखिए ई को ए पढ़े डबल जी को सिर्फ आपको गा पढ़ना है, ठीक है। एग्जामिनेशन में भी आप देख रहे हैं ई को ई पढ़े हैं, एक्स को गज भी पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, गज। तो यहाँ पर देखिए कहीं कहीं एक्स को गज पढ़ा जाता है। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो मैंने वीडियो बना रखी है कि एक्स को क्या क्या पढ़ा जाता है, ठीक है। ए को ए की मात्रा पढ़ें, ठीक है, एम को माँ पढ़ें, आई को ई की मात्रा पढ़ें और एन को ना पढ़ें और ए को ए की मात्रा, टी आई ओ एन को सन पढ़ते हैं तो सन पढ़ें, एग्जामिनेशन, ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। देखिए एक्सपेक्ट, यहाँ पर एक चीज़ समझ लीजिए। देखिए अभी मैंने बोला था कि एक्स को गज भी पढ़ते हैं और कस भी पढ़ते हैं, तो दोनों तरीके से एक्स को पढ़ा जाता है। अगर आपको नहीं पता है कि एक्स को क्या क्या पढ़ते हैं और इसके क्या रूल्स है तो आप हमारी वीडियो ज़रूर देखिए हमारे चैनल पे। अगर आपको नहीं मिल रही है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, तो मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी। वैसे मैं आपको जब सब्सक्राइब का बताती हूँ तो उसमें बता देती हूँ किस तरीके से आप मेरा चैनल देख सकते हैं, ठीक है बच्चों। उसके बाद देखिए कस हमारा हो गया, उसके बाद पी को पा पढ़ें, ई को ए पढ़ें और सी को का पढ़ें, टी को टा पढ़ें, ठीक है। अब देखिए सी के बाद कोई मात्रा नहीं है तो वो आधा का कहला रहा है, ये भी समझ में आ गया। आप देखिए एक्स को यहाँ पर देखा कि कशी पढ़ रहे हैं जैसे कि इसमें पढ़ रहे थे, और पी को पा पढ़े, एल को ला पढ़े, ए आई को ए की मात्रा पढ़े, एन को ना पढ़े।
प्लान में देखिए ई को ए पढ़े, ज़्यादातर ई को ए ही पढ़ा जाता है अगर स्टार्टिंग में होता है, और जहाँ पर ई को आ पढ़ा जाता है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कल बता दूंगी अच्छे से समझाने के लिए, उसमें अलग से ही समझा दूंगी कि ई को आ कब पढ़ा जाता है।
एक्सप्लेन हो गया, अब आपको समझ में आ गया। अब देखिए फोर, फोर में देखिए एफ को फ पढ़े, ओ यू को ओ की मात्रा पढ़े और आर को रा पढ़े।
अब यहाँ पर देखिए।
एक चीज़ मैं आपको समझा दूं कि एक्स को ज़्यादातर कशी पढ़ा जाता है, गज बहुत ही कम जगह पढ़ा जाता है। और इसके ऊपर मैंने जो वीडियो बनाई थी उसमें बता रखा है कि कहाँ कहाँ पर गज पढ़ा जाता है, तो आप वहाँ पर देख लीजिए। वैसे ज़्यादातर कशी लिखा जाता है, ठीक है, एक्स का। आप देखिए फोर्टी, फोर्टी में देखिए वैसे तो ज़्यादा हार्ड नहीं है, बहुत ही ईजी है। एफ को फा पढ़ रहे हैं, ओ को ओ पढ़ रहे हैं, आर को यहाँ पर र पढ़ रहे हैं और टी को टा पढ़ रहे हैं। लास्ट वाले वाई को ई की मात्रा पढ़ते हैं तो ये टी हो गया, यानी कि फोर्टी। के फोर जो बहुत सिंपल है, इसके इसको तो आपको समझाने की ज़रूरत नहीं है। एफ को देखिए फार में क्या है, एफ को फा पढ़े और ए आर को अर पढ़े, तो फार हो गया। हैप्पी भी इजी है, एच को हा पढ़ते हैं, ए को ए की मात्रा पढ़ते हैं अगर बीच में होता है, और डबल पी को पा पढ़े, लास्ट वाले वाई को ई की मात्रा पढ़ते हैं तो यहाँ पर ई की मात्रा पढ़ रहे हैं। वैसे तो आप लोग पढ़ते ही हैं तो आपको पता ही होगा, पर कुछ रूल्स होते हैं जो हमें नहीं समझ में आते हैं, तो इसलिए मैं आपको समझा रही हूँ। तो आज की वीडियो में हमने ये सब चीज़ें सीखी कि किस तरीके से हम रूल्स सीख सकते हैं और स्टार्टिंग से बुक्स पढ़ना सीख सकते हैं। कल की जो वीडियो आएगी इसके जो आगे के हैं वो मैं आपको समझाऊंगी। और अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से english पढ़ना सीखना तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर वीडियो मिले और आप जल्दी से english पढ़ना सीख जाए। प्लीज़ शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि सबको सीखने का मौका मिले।